नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको बहुत ही खुबसूरत सा स्वेटर का डिजाइन बनाने के लिए बताऊंगी इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पे दीजे ये बहुत खुबसूरत लगेगा तो चलिए दोस्तों हम सुरू करते हैं इस डि फंदा डालने के बाद बौडर बना लिजे बौडर बनाने के बाद आप ये डिजाइन सुरू किजे तो इस डिजाइन को सबसे पहले पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को सीधा सीधा बुन करके complete करेंगे पूरी सलाई हम सीधा बना लेंगे तो हम पूरी सलाई बना लेते हैं अब देखे पूरी सलाई बना लिये हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरब से उल्टा के तरब से पहला फंदा उतार लेंगे और पूरी सलाई हम उल्टा उल्टा बुन करके complete करेंगे तो हम पूरी सलाई बना लेते हैं तो देखें यहां हम उल्टा के तरब से भी बना लिये हैं और अब हम सीधा के तरब से तीसरी सलाई बनाएंगे तो इसमें देखें पहला फंदा को उतार लेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे धागा को आगे करेंगे और पांच फंदा पर ऐसे दो बार लपेट के उल्टा से बनाएंगे दो तीन चार एक पांच पांच फंदा पर हम ऐसे उल्टा से लपेट के दो बार लपेट के उल्टा बना लेंगे धागा को पीछे करेंगे और पांच फंदा सीधा बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर पांच फंदा पे दो बार लपेट के उतारेंगे इस तरह से आपके सलाई पे जितना भी फंदा होगा सब में इसी तरह बनाना है पांच फंदा पे दो बार लपेट के उल्टा बनाना है और पांच फंदा सीधा बनाना है अब देखें यहां बना लिए पूरी सलाई अब देखें लाश्ट का दो फंदा को सीधा बनाएंगे तो यहाँ देखे हम पूरी सलाई बना लिये हैं अब हम बनाएंगे उल्टा की तरब से उल्टा की तरब से देखे पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा बनाएंगे यहाँ देखे जो पाँच फंदा है इसको हम पहले खोल लेंगे और फिर ये पाचपंदा को हम बुनेंगे नहीं और यहां से देखे फिर पाचपंदा उल्टा बनाएंगे देखे पाचपंदा को खोल लिए पाचपंदा को उल्टा बना लिए फिर देखे ये डवल वाला को खोल लेंगे इसको बुनेंगे नहीं और पांच फंदा को फिर उल्टा बना लेंगे इस तरह से पूरी सलाई में बनाते जाएंगे पांच फंदा उल्टा पांच फंदा को खोल लेंगे तो देखें आप पूरी सलाई बना लिये हैं अब सीधा की तरब से सीधा के तरब से देखे पहला फंदा को उतार लेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे अब देखे यहाँ पर जो हम पांच फंदा खोले हैं इस पे हम इस तरब बीच से सलाई डाल करके पांच फंदा में पांच फंदा बनाएंगे देखिए, एक हो गया, फिर ऐसे एक फंदा बनाएंगे, दो हो गया, फिर उसी पाँचों में बीच से ऐसे एक फंदा बनाएंगे तीन हो गया, फिर एक फंदा इस तरह लपेट के बनाएंगे, चार और एक बार फिर से उसी तरह बनाएंगे, पाँच पाच फंदा में पाच फंदा बन गया अब देखे इसको गिरा देंगे तो इस तरह से बन जाएगा फिर पाच फंदा सीधा बनाएंगे पाच फंदा सीधा बना लिए और यह पाच फंदा जो खोले हैं इसको हम पाचों को फिर उसी तरह से पाच फंदा में पाच फंदा बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच पाच फंदा में पाच फंदा बना लिए अब इसको गिरा देंगे इस तरह से आप पूरी सलाई में बनाते जाएं लाश्ट का दो फंदा सीधा बना देंगे तो देखे यहां पूरी सलाई बना लिए अब बनाएंगे उल्टा के तरफ से उल्टा के तरफ से पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा से बनाते जाएंगे तो देखे यहां जो यह पांच फंदा है इसको भी हम उल्टा से बुन लेंगे तो हम पूरी सलाई को उल्टा से बुनते चले जाएंगे पूरी सलाई उल्टा बनाएंगे तो हम पूरी सलाई बना लेते हैं तो देखे यहां हम पूरी सलाई बना लिये हैं और अब सीधा के तरब से देखे पहला फंदा को उतार लेंगे और पूरी सलाई को सीधा से बनाएंगे तो पूरी सलाई सीधा से बना लिए अब उल्टा के तरब से देखिए पूरी सलाई उल्टा बना लेंगे अब देखिए सीधा के तरब से सीधा के तरब से देखिए अब हमारा डिजाइन यहां बीच में बनेगा एक फंदा उतार लेंगे, एक फंदा को सीधा बना लेंगे दो फंदा हो गया, अब पांच फंदा को हम प्लेन सीधा बनाएंगे दो और पांच, पांच हो गया, अब धागा आगे करेंगे अब देखिए यहां पांच फंदा पे डिजैन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच फंदा पे इस तरह डिजन बना लिए फिर धागा पीछे पांच फंदा प्लेन सीधा बनाएंगे इस तरह से पूरी सलायो बनाते जाएंगे लाश्ट का दो फंदा को भी सीधा बुन देंगे तो देखे यहाँ पर हम पूरी सलाय बना लिए हैं और यह डिजाइन बनते जा रहा है इसी तरह हम इसको रिपीट करेंगे यहाँ पर फूल बनेगा इसी तरह से बनते जाएगा हम रिपीट करते जाएंगे तो हम थोड़ा सा repeat करके आपको दिखाते हैं तो देखें यहाँ पर हम थोड़ा सा repeat कर लिए हैं और यह design बन करके तयार हो गया है तो दोस्तों आपको मेरा यह sweater का design कैसा लगा? कॉमेंट करके बताएं अगर आपको मेरा यह sweater का design पसंद आया हो तो लाइक करें और धेर सारा शेयर करें पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थेंक यू